नमस्कार दोस्तों, उम्मीद है आप लोग स्वस्थ होंगे, खुश होंगे। हाजिर हूँ मैं एक बहुत ही इंटरेस्टिंग और बहुत ही इमोशनल स्टोरी के साथ। दोस्तों, इस स्टोरी में तीन चीज़ें हैं जिनकी मुख्य भूमिका है। एक है उड़ीसा का Similipal Tiger Reserve, दूसरा है वहाँ के फॉरेस्ट ऑफिसर जो अब ज़िंदा नहीं है, जिनका नाम था Saroj Raj Chaudhury, और तीसरा किरदार इसमें है tigress, जिसका नाम Khairi रखा हुआ था। दोस्तों, सबसे पहले मैं बात करूंगा Similipal Tiger Reserve की। Similipal Tiger Reserve के अलावा एक नेशनल पार्क है जो उड़ीसा के Mayurbhanj district में है। उड़ीसा में बहुत ही खूबसूरत से नेशनल पार्क्स हैं, जिनमें से एक है सिमलीपाल नेशनल पार्क। इस नेशनल पार्क को 1973 में एक टाइगर रिजर्व बनाया गया था, जिसमें हमारे देश में टाइगर कंजर्वेशन या टाइगर्स को बचाने की एक मुहिम चल पड़ी थी। हमारे देश में टाइगर्स की संख्या बहुत कम रह गई थी, जिसकी वजह से सरकार ने नेशनल लेवल पे ये एक अभियान चलाया और जितने भी स्टेट गवर्नमेंट्स के वन विभाग थे सबको यह सुनिश्चित करवाया कि उनकी एरिया में भी टाइगर कंजर्वेशन के लिए कुछ न कुछ काम चले। तो दोस्तों, ये सिमलीपाल जैसे टाइगर रिजर्व बनाया गया, ये एक बेहद खूबसूरत नेशनल पार्क है। लोग यहाँ घूमने जाते हैं, जो भी इसके बारे में जानते हैं। यहाँ पर बड़े खूबसूरत वाटरफॉल्स हैं इस नेशनल पार्क के अंदर, जिनमें से एक बरही पानी और बड़ा घाघरा, ये दो वाटरफॉल हैं जो बहुत बड़े हैं। उसके अलावा और भी जो इनसे छोटे वाटरफॉल्स हैं वो भी इस टाइगर रिजर्व या नेशनल पार्क के अंदर हैं, और जहाँ और वो लोगों के अट्रैक्शन का एक कारण है। जो लोग भी इस नेशनल पार्क के अंदर जाते हैं घूमने के लिए, इन वाटरफॉल्स को ज़रूर विजिट करते हैं। तो दोस्तों, वापस आते हैं हम अपनी कहानी पर। ये कहानी है एक्चुअली एक tigress की और एक फॉरेस्ट ऑफिसर, जो उड़ीसा के फॉरेस्ट ऑफिसर थे, जिनका नाम था Saroj Raj Chaudhury, उनके बीच की।
दोस्तों, 1974 में एक दिन क्या हुआ कि उस एरिया में जो ट्राइबल्स रहते थे वो लोग जंगल में हनी कलेक्ट करने के लिए गए थे। जैसा कि हम लोग जानते हैं, जो ट्राइबल्स हैं वो जंगल से हनी और, और करे, कई तरह की जड़ी बूटियों को इकट्ठा करते हैं और उससे वो अपनी, अपना जीवन यापन करते हैं। तो कुछ लोग, कुछ ट्राइबल्स एक ग्रुप बना के गए हुए थे हनी कलेक्ट करने के लिए। तो जब ये लोग जंगल में मूव करते हैं तो अपने साथ ड्रम्स भी ले जाते हैं साथ में, क्योंकि इनका जंगली जानवरों से एनकाउंटर होते रहता है। तो उन्हें भगाने के लिए ये हो हल्ला करते हैं और साथ में ड्रम्स बजाते हैं। तो इस दफ़ा जब ये लोग आ रहे थे वापस, तो इस नेशनल पार्क के अंदर एक नदी बहती है जिसका नाम है Khairi. तो उस Khairi रिवर के पास में इन लोगों को एक tigress दिखी जिसके साथ तीन कब्स थे। तो इन्होंने शोर मचाया tigress को भगाने के लिए। तो tigress अपने दो कब्स के साथ वहाँ से भाग गई। तीसरा कब जो कमज़ोर था वो वहीं रह गया। तो ये लोग उसे अपने साथ ले आए ट्राइबल्स, और एक रात इन्होंने अपने साथ रखा उसे। फिर इनकी समझ में नहीं आया कि इसका क्या किया जाए। तो ये दूसरे दिन सुबह वहाँ के जो फॉरेस्ट ऑफिसर थे शंकर राज चौधरी, उनके पास पहुँचे और उन्हें बताया कि ये कब उन्हें कैसे मिला। शंकर राज चौधरी टाइगर के संरक्षण के लिए काम कर रहे थे, तो उन्होंने एक तरह से उस tigress को एडॉप्ट कर लिया। ये जो बच्चा था ये फीमेल थी, तो उसे उन्होंने अपने बंगले में रख लिया। और उस उनका जो फॉरेस्ट बंगलो था जिसमें वो रहते थे, उनका क्वार्टर जो था, उसको उन्होंने एक तरह से जंगली जानवरों के रहने के लिए एक जगह बनाई हुई थी। वहाँ पर सिर्फ ये टाइगर का एक कब ही नहीं आया था, बल्कि उससे पहले काफ़ी सारे जानवर उनके उस प्रीमाइसेस में रहते थे, जिनमें एक अंधा लकड़बग्घा था, पाइथन था, मैंगूज था, गिलहरियाँ थी और उसके अलावा कुत्ते थे।
मोर थे, यानी कि काफ़ी बड़ी संख्या में प्राणी उनके परिसर के अंदर रहते थे। क्योंकि वो उनको खाना खिलाते थे और उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाते थे, तो जाहिर था समय के साथ साथ जानवरों ने भी उनको पहचान लिया कि ये कोई हानि पहुंचाने वाला मनुष्य नहीं है, इसलिए वो उनके साथ बड़े घुल मिल कर रहते थे। तो जब इस नन्ही tigress को वहाँ लेके आए ट्राइबल ट्राइबल्स, तो शंकर राज चौधरी ने उसे एक्सेप्ट किया, उसे लिया और सबसे पहले उन्होंने टाइगर की एक रोर निकाली। तो अब ये बच्ची जो अपनी माँ से बिछड़े हुए कुछ घंटे हो गए थे, इसे बारह घंटे करीब, इसने जब वो टाइगर की रोर सुनी तो उसे लगा कुछ अपनापन सा, तो वो बड़े आसानी से उनके पास आ गई। तब से वो उन्हीं के परिसर में रहने लगी। अच्छा, वहाँ उनकी पत्नी रहती थी निहार नलनी, जो एक तरह से वो उस बच्ची की फॉस्टर मदर बन गई थी। वो उसे खाना खिलाती थी और बात तो यहाँ तक भी कही जाती है कि यह जो tigress थी ये और किसी का दिया हुआ खाना नहीं खाती थी, बल्कि निहार नलनी के हाथ से दिया हुआ खाना ही खाती थी। उसके लिए स्पेशली मटन मंगाया जाता था। अच्छा, जो Saroj Raj Chaudhury थे वो टाइगर्स के संरक्षण में विशेष रुचि रखते थे, इसलिए 1973 में उस एरिया में जो टाइगर रिजर्व बनाया गया था उसके वो फाउंडिंग डायरेक्टर थे गवर्नमेंट ऑफ Odisha की तरफ से। तो उस एरिया में जंगली जानवरों और जंगली पौधों के संरक्षण के लिए बहुत काम करते थे। Saroj Raj Chaudhury को एक और क्रेडिट जाता है कि उन्होंने टाइगर्स की जो काउंटिंग है, उनके सेंसस के लिए उनके फुटप्रिंट्स, पग मार्क्स को एक तरीका बनाया, क्योंकि जब लोगों को बहुत ज़्यादा जानकारी नहीं होती है उनके बारे में तो उनको इजीली आइडेंटिफाई करना बड़ा मुश्किल है कि कैसे एग्जैक्टली टाइगर्स को पहचानें। जैसा भी jim corbett या एंडरसन भी कहते थे कि हर एक टाइगर या tigress के जो पग मार्क्स होते हैं वो यूनिक होते हैं, उसके आधार पर आप किसी भी टाइगर या tigress को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। तो उन्होंने टाइगर्स के सेंसस के लिए इंडिया में वही मेथड अपनाया।
ये जो tigress उनके यहाँ आई थी अभी या लाई गई थी, उसका नाम Saroj Raj Chaudhury ने Khairi रखा। Khairi नदी के पास में वो मिली थी, इसलिए उसका नाम भी Khairi रखा गया था। अब Khairi धीरे धीरे बड़ी होने लगी और बहुत क्लोजली वो उनके साथ अटैच हो गई। यहाँ तक कि वो सोती भी उन्हीं के बिस्तरे में थी। जो उनको सरकारी गाड़ी मिली थी, उस गाड़ी में कुछ मॉडिफिकेशंस किए गए थे ताकि जब वो जंगल में जाएं तो tigress उसके अंदर आ सके। तो Saroj Raj Chaudhury जब जंगल में मूव करते थे तो अक्सर वो उसे अपने साथ लेके जाते थे। धीरे धीरे tigress काफ़ी बड़ी हो गई और जवान हो गई और वो मेटिंग के एज में आ गई। तो Saroj Raj Chaudhury को ये लगने लगा कि अब ये टाइम है, इसको मेटिंग करवानी चाहिए। इसलिए उन्होंने कोशिश की कि उसको जंगल में छोड़ा जाए, जहां मेटिंग सीजन में किसी टाइगर से उसकी मुलाकात हो जाए। इसी सीजन में एक बार शंकर राज चौधरी जंगल में मूव कर रहे थे अपनी गाड़ी लेके, उसमें Khairi भी उनके साथ थी। तो जंगल में एक जगह उन्हें ये लगा कि Khairi को किसी चीज़ ने अट्रैक्ट किया है, इसलिए वो गाड़ी से बाहर निकली और जंगल में चले गई और वापस नहीं आई। दो दिन बीत गए। दो दिन बाद उन्हें सूचना ये मिली कि जहाँ पर वो tigress उनकी गाड़ी को छोड़ के गई थी, वहीं पर उसको देखा गया है। तो जब शंकर राज चौधरी और उनकी पत्नी वहाँ पर पहुँचे तो तुरंत ही Khairi वापस उनके पास आ गई। कई बार उन्होंने उसको मीटिंग करवाने की कोशिश की, लेकिन चूंकि वो ह्यूमन बीइंग के साथ रही थी और उसमें जो उसमें जो उसकी बॉडी में जो स्मेल थी वो ह्यूमंस की थी, इसलिए टाइगर्स के साथ उसकी मीटिंग नहीं हो पा रही थी, क्योंकि प्रोबेबली टाइगर्स को उसकी स्मेल पसंद नहीं थी। तो जब उसको जंगल में छोड़ा जाता था, वो वापस आती थी तो उसको काफ़ी खरोंचें लगी होती थी। बहरहाल यूँ ही समय बीतता गया और उनकी बॉन्डिंग बहुत मजबूत हो गई। इनकी ये खबर देश में नहीं बल्कि दुनिया में बहुत जगह फैल गई कि जिस तरह उनकी रिलेशनशिप बनी हुई थी। विदेशों से भी कई लोग आए, उनके वीडियोस बनाए, इंटरनेशनल डॉक्यूमेंट्रीज़ में ये वीडियोस पब्लिश होने लगे और ये खबर तत्कालीन प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी तक भी पहुंची और उन्होंने भी उनको काफ़ी अप्रिशिएट किया। इस प्रकार इन तीन प्राणियों की लाइफ चल रही थी। शंकर राज चौधरी, Saroj Raj Chaudhury, उनकी वाइफ और Khairi.
उन्नीस सौ इक्यासी में एक बार Saroj Raj Chaudhury को बाहर जाना पड़ा, शायद दिल्ली जाना पड़ा था अपने ऑफिशियल विजिट पे। तो उसी दरमियान क्या हुआ कि उनके परिसर में एक कोई आवारा कुत्ता आ गया, स्ट्रे डॉग। तो Khairi ने उस पर हमला किया और उसे मार दिया, लेकिन मरने से पहले कुत्ते ने Khairi को दांत लगा दिए। वो कुत्ता रेबीज़ इन्फेक्टेड था। अब रेबीज़ का कोई इलाज होता नहीं है, जैसा कि आप लोग जानते हैं, उसका एक ही इलाज है वैक्सीनेशन। और जब तक Saroj Raj Chaudhury वापस आते तब तक रेबीज़ बुरी तरह से Khairi को जकड़ चुका था और दिन पर दिन उसकी हालत ख़राब होती जा रही थी। Saroj Raj Chaudhury को बहुत बुरा लगा, लेकिन क्या करते, जिस तरह से उसकी हालत हो रही थी, इस मिजरेबल लाइफ से उसको छुटकारा पाने के लिए कहते हैं उन्होंने उसे ओवरडोज दे दिया ट्रैंक्विलाइजर का। उसके बाद उसकी मौत हो गई। Khairi की मौत शंकर राज चौधरी के लिए बहुत बड़ा झटका थी। Khairi को जो परिसर था, उनका बंगलो था, उसी के लॉन में दफन किया गया और Khairi के मरने के कुछ ही महीनों बाद शंकर राज चौधरी की भी मृत्यु हो गई हार्ट अटैक से। यही कहा जाता है कि Khairi की, Khairi से वो इतना ज़्यादा इमोशनली अटैच थे कि उसकी मौत ने उनको बहुत बुरी तरह से झकझोर दिया था। तो दोस्तों, ये थी एक कहानी, बहुत ही इमोशनल, बहुत ही दर्दनाक, बहुत ही भावनापूर्ण कहानी। और इसमें, इस कहानी में एक चीज़ और है कि अगर कोई जानवर है, चाहे कितना ही खतरनाक हो, उसे अगर प्यार से पाला जाए या उसे प्यार दिया जाए तो उसके अंदर भी भावनाएं होती हैं, वो भी आपको उसी तरह से एक्सेप्ट किया करता है।